तो हमारा टॉपिक क्या है आज जो सीखने वाले हैं, क्या सीखेंगे हम? Books of seller. Books of buyer की बात करें तो हम पहले कर चुके हैं सारा जर्नल एंट्री वगैरह, सारा जर्नल एंट्री वगैरह। और बायर की हम बात करें तो जर्नल एंट्री बैलेंस शीट कर चुके हैं। सेलर में क्या होता है हमारा सेलर, जैसे डिसोल्यूशन करते थे ट्वेल्थ क्लास में वैसे ही क्लोज करेंगे। यहाँ पे बैलेंस शीट हमें नहीं बनाना। हमारा क्या क्या बनेगा, एक रियलाइजेशन बनेगा, एक कैपिटल बनेगा। लेकिन कैपिटल का ध्यान रखते हुए कौन सा कैपिटल अकाउंट बनाना है, क्योंकि यहाँ पे पार्टनर तो है नहीं, तो इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर, और यहाँ पे एक बैंक अकाउंट बनेगा। समझ में आई बात आपको? एक क्वेश्चन करेंगे इससे रिलेटेड आराम से, एक क्वेश्चन आपको पूरा समझ में आ जाएगा तो आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से बुक्स ऑफ सेलर बहुत कम पूछा जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा वो पूछते हैं बुक्स ऑफ बायर, जिसमें हमने काफ़ी टाइम लगा के काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी देखे हैं। तो एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता है बुक्स ऑफ बायर, सेलर नहीं। लेकिन हाँ, करके जाना जरूरी है, क्या पता पूछ लें। तो यहाँ पे आपने को आपने जैसे बताया कि सर कितने अकाउंट बनने वाले हैं हमारे, एक बनेगा रियलाइजेशन, क्या रियलाइजेशन वैसा ही बनेगा? बिल्कुल। इसके बाद एक क्या बताया था मैंने, कैपिटल अकाउंट। अब कैपिटल में कौन कौन होगा बताओ? एक होगा इक्विटी, एक प्रेफरेंस। तो हमें एक बना लेना चाहिए इक्विटी शेयर कैपिटल का अकाउंट और एक प्रेफरेंस शेयर का अकाउंट, ठीक है ना। ये बना लिया हमने इक्विटी शेयर कैपिटल का अकाउंट। मैं अभी नाम भी बदलूंगा, वैसे इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट होता है जो इक्विटी शेयर का है, मैंने कैपिटल लिख दिया यहाँ पर। एक बना लेंगे हम, जो जो अभी बताया सिर्फ उसी अकाउंट पे काम कर रहे हैं हम।
एक बना रहे हैं हम प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। कैपिटल लिख रहा हूं, देखो एक बार मेरा क्या तरीका होता है, थोड़ा सा एक बार पहले पूरा समझ में आ जाए फिर अकाउंट को चेंज करना बड़ी बात नहीं है, नाम ही तो चेंज करना है। समझ में आ गया तो नाम फटाफट से समझ में आ जाएगा, अरे इसको तो ये करना है। लेकिन समझ में ही नहीं आया क्योंकि मैं इसको कोऑर्डिनेट कर रहा हूँ पुराने आपके चैप्टर से ताकि जल्दी समझ में आए। एक और कौन सा अकाउंट बताया मैंने, बैंक अकाउंट। बैंक अकाउंट, और ये बन गया हमारा रियलाइजेशन। विजुअल नहीं हो सकता है कुछ बच्चों को, थोड़ा सा छोटा कर दो, ठीक है। अब सर इस साइड में जो, इस साइड की मैं बात करूं तो इस साइड में सारे के सारे एसेट्स लिखे जाएंगे, है ना। लेकिन पहले क्या होता था, कैश और बैंक को छोड़ देते थे। लेकिन अगर क्वेश्चन में यहाँ पे उन एसेट्स को मेंशन किया जाएगा जो बायर लेगा, अगर बायर बोलता है मैं कैश और बैंक भी लूंगा, सारे एसेट्स को टेकन करूंगा, तो जितने एसेट्स टेकन होंगे वो सारे इधर आ जाएंगे। बायर बोलता है मैं बिल्डिंग नहीं लेना चाहता भाई, सब कुछ लूंगा लेकिन मैं बिल्डिंग को नहीं लूंगा, तो बिल्डिंग नहीं लेंगे तो यहाँ पे बिल्डिंग नहीं आएगा, समझे। उसके बाद लाइबिलिटी सारा इधर आ जाता है। दो कहानी होती है, सारे एसेट्स को क्या करते हैं हम, इधर लिखते हैं सारा एसेट्स और लाइबिलिटी इधर लिखते हैं। इसके बाद क्या रहता है कहानी सर, एसेट्स को एक एक करके इधर क्या कर देते हैं हम, सोल्ड। अब जिस एसेट्स को सोल्ड करने के बारे में बोला जाएगा उस एसेट्स को यहाँ सोल्ड किया जाएगा, जिसके बारे में नहीं बोला जाएगा नहीं किया जाएगा। बदले में इसके हम लिख देते हैं पीसी, क्योंकि पीसी क्या है, एसेट्स और लाइबिलिटी का नेट पेमेंट ही तो है। नेट एसेट्स मेथड याद करो, एसेट्स में से क्या करा था, लाइबिलिटी माइनस कर दिया था तो नेट अमाउंट बचा था। सेम वही तो करना है, लाइबिलिटी एसेट्स माइनस करके तो निकलता है, तो इसलिए वहां पे क्या आ जाएगा पीसी। लेकिन कुछ एक एसेट्स उसने बेचा नहीं, सेलर बोलता है भाई मैं तुम्हारा बिल्डिंग नहीं लूंगा, तो यहां नहीं लिखेंगे।
लेकिन सेलर बोलता है कि और इतने का हमने इसे बेच दिया मार्केट में, इतने रुपए का बेच दिया, तो मार्केट में जब बेचने जाएगा वो वैल्यू जरूर यहाँ मेंशन किया जाएगा, समझे बात, वो वैल्यू यहाँ पे मेंशन किया जाएगा। और सर क्या हो सकता है, एक ट्रीटमेंट रहेगा रियलाइजेशन एक्सपेंस पे। अगर मान लेते हैं बायर बोलता है रियलाइजेशन एक्सपेंस मैं ही बियर करूँगा तो सेलर का कोई मतलब नहीं बनता, लेकिन सेलर को अगर बियर करना है तो यहाँ एंट्री करेगा वो, ठीक है। बाकी सारा लाइबिलिटी और सारा एसेट्स। ये इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट है, जितने भी इक्विटी शेयर होंगे सारे के सारे इधर आ जाएँगे। सर इक्विटी शेयर में क्या क्या चीजें काउंट होता है? इक्विटी शेयर में काउंट होने वाला है इक्विटी शेयर तो है ही है, प्लस में रिजर्व, प्लस में सरप्लस, और कुछ चीजें जो कि हमें डेबिट में लिखना है, जैसे कि लॉस, जैसे कि प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, जैसे कि अंडरराइटर कमीशन, कुछ एक ऐसे खर्चे होते हैं जहां किधर लिखना है हमें, डेबिट में लिखना है, ठीक है ना, जो कि हम रिजर्व एंड सरप्लस में से माइनस करते हैं, फाइनल अकाउंट में याद होगा आपको। प्रेफरेंस शेयर में सिंपल प्रेफरेंस शेयर लिखा, उसका क्या पेमेंट डिस्चार्ज होगा वो सारी बातें लिखेंगे। लास्ट बैंक अकाउंट, जो जो एसेट्स जितने का बिकता जाएगा, जो पेमेंट होगा वो बैंक अकाउंट के अंदर डालेंगे। तो ओवरऑल मैं बात कर रहा हूं तो टोटल मिला के अगर मैं बोलूं तो ये सारी चीजें इसके अंदर होने वाली है। क्वेश्चन प्रैक्टिकल देख लेते हैं और धीरे धीरे करते जाएँगे, हमें बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि क्या कहानी है यहाँ पे, ठीक है ना। प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर कौन सा था, 16 था, 15 है, पीडीएफ में भी भेजा है, एक बुक पीछे दे दो, उसमें नहीं होगा मेरे ख्याल, एक जिसके पास एक्स्ट्रा बुक है, या इमेज क्लिक कर लो आप, हाँ है एक्स्ट्रा तो रख रखी है मैं बताऊँ। क्वेश्चन 15 है, पढ़ लेते हैं और आराम से करते हैं। हालाँकि क्वेश्चन सभी को भेजा हुआ है, कहाँ पे आपके चैट बॉक्स में भेज दिया है, तो उसके अकॉर्डिंग भी आप देख सकते हो, और जिसके पास बुक है कोई दिक्कत नहीं होगी, जे आर मोंगा बुक है। क्वेश्चन 15 में क्या कहता है, कहता है फुटनोट में दे रखा है preference share dividend arrear 3 year, तो 3 साल का एरियर है तो एरियर रहने दो, उसकी तो बात करेंगे नहीं क्योंकि लाइबिलिटी है ही नहीं हमारा अभी फिलहाल। कहता है नई company form call a strong limited, एक नई कंपनी बनता है और उसका नाम है strong limited with the authorise capital बत्तीस लाख पचास हजार, इक्विटी टेन रुपीज ईच, यानी तीन लाख पच्चीस हजार रुपए के कैपिटल के साथ एक नई कंपनी बनने जा रहा है स्ट्रॉन्ग। और पहले से जो कंपनी है वो वीक लिमिटेड, स्ट्रॉन्ग कंपनी ने वीक लिमिटेड को क्या करा, खरीद लिया एक तरीके से।
One equity share five rupees paid up is new company allot to the each equity share holder old company. सारे पुरानी कंपनी को एक दिया जाएगा। तो देखो कुछ एक जनरल एंट्री जब देखोगे ना, इंस्ट्रक्शन देखोगे तो सिमिलर आपको बुक्स ऑफ बायर वाले इंस्ट्रक्शन मिल रहे हैं यहाँ पे। और ये दे रहा है कि हम एक इक्विटी देंगे तुम्हारे पांच के बदले पांच, तो इससे क्या निकालना पड़ेगा, मैंने बताया ना यहाँ पे पीसी लिखना पड़ेगा। तो क्या बुक्स ऑफ सेलर बनाएंगे तो पीसी निकालना जरूरी है, कोई भी बुक्स बनाओ पीसी तो निकालना पड़ेगा। समझ में आई बात आपको, क्योंकि बिना पीसी के तो रियलाइजेशन आगे नहीं जाएगा। कहता है two equity share five each new company allotted to the each preference share holder, preference share holder को भी कुछ दिया जा रहा है। Arrear of preference share to be cancelled, cancelled कर दिया तो कोई मतलब नहीं रखता, भी बताएंगे। Debenture holder receive thirty thousand equity share, creditor taken over by the new company, the remaining unissued share आपका take up and paid fully by the director को दे देंगे। New company take over company assets except the patent. अब यहां से बात शुरू होती है रियलाइजेशन की। नई कंपनी ने बोला सारे के सारे एसेट्स ले लेंगे एक्सेप्ट पेटेंट, हम पेटेंट नहीं लेंगे। Subject to writing written down plant and machinery, कहता है कि सब्जेक्ट टू हमारा एक्सेप्ट पेटेंट को नहीं लिया जाएगा। अब प्लांट एंड मशीनरी की बात कर रहा है, प्लांट एंड मशीनरी कितने का है हमारा, अगर पुराने बैलेंस शीट में देखें तो प्लांट एंड मशीनरी देखोगे तो कितने का था, सात लाख रुपए का पुराने में था। अब यहां पे कहता है कि हम दो लाख नब्बे हजार रुपए का जो हमारा प्लांट एंड मशीनरी है उसका भी हम कोई भी कंसीडर नहीं करेंगे। आगे देख लेंगे क्या कहता है इसको। स्टॉक को कहता है कि return down, sorry return down का मतलब जब बेचने जाएंगे ना तो कम कर देंगे। दो नब्बे से हमारा प्लांट एंड मशीनरी कम हो जाएगा और साठ हजार से मेरा स्टॉक कम हो जाएगा, और पेटेंट को तो लेंगे ही नहीं हम, ठीक है। कहता है पे, patent realise by the week, लेकिन पेटेंट ने को क्या करा, वीक ने रियलाइज कर दिया मार्केट में जाके। तो भाई जो चीजें नहीं ली है उस चीजों को तो हम यहाँ लिखेंगे नहीं, लेकिन अगर वो बेच के आ जाएगा तो उस चीज को यहाँ लिख लेंगे, उस एसेट्स और लाइबिलिटी को। So important ledger account week limited journal show the सारे जर्नल एंट्री और लेजर अकाउंट बनाए। तो सबसे पहले हम क्या निकाल लें यहाँ पे, परचेज कंसिडरेशन। तो सर परचेज कंसिडरेशन कैसे निकाला जाएगा, आपको गिवन था एडजस्टमेंट नंबर क्या, टू और थ्री। टू में क्या कहता है कि one equity share five paid up in new company to allot each equity share holder old company. तो भाई जितने भी ओल्ड कंपनी में देखोगे इक्विटी शेयर कितने के, डेढ़ लाख के हैं। इक्विटी शेयर ओल्ड में कितने का है चेक करिए, ओल्ड कंपनी में कितने का है इक्विटी शेयर, डेढ़ लाख का है। तो क्वेश्चन कहता है कि पुरानी कंपनी में सर इक्विटी शेयर डेढ़ लाख का है, इन सभी को हम नई कंपनी में भी सेम नंबर देंगे, लेकिन अब रहेगा पांच रुपए के हिसाब से। अब रहेगा किसके हिसाब से? पांच रुपए। अब पांच रुपए के हिसाब से देखा जाए तो कितने का मिल जाएगा इक्विटी शेयर? साढ़े सात लाख रुपए। ये इक्विटी शेयर की बात है। बताइए कोई दिक्कत? ठीक है, अब आ जाते हैं preference share capital. Preference share capital के बारे में क्या कहता है? टू इक्विटी देंगे, पांच वाला new company allot each preference share holder. तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर कितने हैं? पचास हजार। तो बोला गया कि भाई पचास हजार प्रेफरेंस शेयर होल्डर तुम्हें भी मिलेगा, लेकिन तुम्हें देंगे हम कितने? दो। तो यानी आपको एक लाख मिलने वाला है और आपको पांच वाला मिलेगा, तो इसको कितने मिलेंगे? पांच। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि सर पीसी कितने का है, तो जवाब होगा सर पीसी जो है कितने का हो जाएगा? बारह पचास। तो अगर मैं पीसी यहां निकालूं, PC equity share capital, equity share capital साढ़े सात लाख और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पांच लाख, टोटल देखा जाए तो बारह लाख पचास हजार। जिस पीसी को आप कहीं भी लिखे रियलाइजेशन में, मैं सबसे पहले टॉप पे लिख देता हूं बाय परचेज कंसिडरेशन बारह लाख, बारह लाख पचास हजार, ट्वेल्व पॉइंट फाइव लाख। ठीक है, किसी को दिक्कत इस एंट्री में बताइए, किसी को डाउट है, मैं बहुत धीरे धीरे लेके चलूंगा, किसी को डाउट है तो बताइए इसमें। नहीं डाउट किसी को? क्लियर है यहां तक? अब इसने कहा था कि सारे एसेट्स हम टेक ओवर करेंगे ओल्ड कंपनी का एक्सेप्ट पेटेंट। तो जितने भी एसेट्स है सारे के सारे एसेट्स हमें यहां लिख लेना चाहिए। तो सर सारे के सारे एसेट्स लिखते हैं, बताइए ओल्ड कंपनी में कितने कितने के क्या एसेट्स थे? प्लांट एंड मशीनरी कितने का? सात लाख। और फर्नीचर कितने का? अब कुछ बच्चे ये पूछ सकते हैं sir plant and machinery reduce हुआ था, तो रिड्यूस तो बुक्स ऑफ बायर जो बनाएगा ना वो अपने में जर्नल एंट्री में करेगा रिडक्शन करके, ठीक है, लेकिन सेलर तो पूरी वैल्यू को लिखेगा वो, ठीक है ना। जब बायर की बुक्स ऑफ अकाउंट, इसमें शायद बायर की बना रखी है, नहीं बना रखी, देखो बायर का बना रखा है और वहां पे देखो प्लांट एंड मशीनरी चार लाख दस हजार नजर आ रहा होगा आपको, ठीक है। बायर्स के जनरल एंट्री को आप चेक कर सकते हो, आपके पास किताब है तो मैंने कहा तो वहां पे प्लांट एंड मशीनरी सात लाख का नहीं दिखेगा क्योंकि बायर ने उसे चार सात में खरीदा ही नहीं है। बायर ने उसे कितने का खरीदा है? सॉरी सात लाख का खरीदा ही नहीं है, बायर ने उसे खरीदा है दो लाख नब्बे हजार रिड्यूस करके, यानी चार दस का, ठीक है ना। लेकिन ये तो पूरा लिखेगा। इसके बाद और क्या एसेट्स है जी इसके पास? गुडविल, वो भी लिखेंगे, कितने का? चार लाख। और क्या है?
पेटेंट। क्वेश्चन ने साफ साफ मना कर दिया है कि हम पेटेंट नहीं लेंगे, यानी बायर ने बोल दिया हम पेटेंट नहीं लेंगे। जब पेटेंट नहीं लेंगे तो पेटेंट किसके पास रह गया? सेलर के पास। सेलर अपना चुपचाप बेच देगा जाके, क्योंकि यहाँ उन्हीं एसेट्स को लिखा जाता है जो टेकन ओवर किया जा रहा है। जिस एसेट्स को टेकन ओवर ही नहीं किया जा रहा उसको लिखेंगे नहीं। इसके बाद आगे चलते हैं, स्टॉक। तो स्टॉक किधर आएगा हमारा? टू साइड में। कितने का स्टॉक? 4.9 लाख। डेटर कितने का? 2.55। और, और बैंक पांच हजार, पांच हजार हमने बैंक लिख दिया। और कोई भी एसेट्स बचता है क्या? और कोई भी नहीं बच रहा, ठीक है। अब यहाँ पे कहता है एक लाइन, चलो हम एडजस्टमेंट देखेंगे, लाइबिलिटी भी लिख लेते हैं पहले सारा, बस यही था, सारा का सारा लाइबिलिटी लिखे। लाइबिलिटी किस साइड में आएगा? बाय साइड में। बताइए क्या क्या है? 10% डिबेंचर कितने का, और क्रेडिटर 2 लाख और पीसी लिख चुके हैं, और क्या है? हाँ वो तो बाद में, पहले मैंने क्या करा, सारे एसेट्स लाइबिलिटी अब एडजस्टमेंट के हिसाब से जो बिका है बेचेंगे, ठीक है ना। यहां तक कोई दिक्कत बताइए। अब क्वेश्चन की बात करें हम तो क्वेश्चन में क्या कहता है? क्वेश्चन में कहता है new company take over the assets except the patent, ठीक है भाई, subject to the writing down the plant and machinery 290 और 60। Patent were realise by Week limited, Week limited ने पेटेंट को बेच दिया, कितने का बेच दिया है? 10,000 का। तो जो वीक लिमिटेड बेच रहा है उसकी भी एंट्री हम तो करेंगे, लेकिन नाम बदल के करने वाले हैं। यहाँ पे करेंगे बाय बैंक से पेटेंट, कितने का? 10,000, ठीक है। अब आगे देखते हैं, पढ़े ना तो show the important ledger account pass journal entry strong expense of Week limited comes 10,000। कहता है वीक लिमिटेड ने रियलाइजेशन करने में खर्चे किए हैं, तो आपको याद होगा रियलाइजेशन के खर्चे 2 में लिखा करते थे हम, तो अभी भी वही लिखेंगे। अगर ये वीक लिमिटेड की जगह बोलता है कि रियलाइजेशन का खर्चा स्ट्रॉन्ग लिमिटेड बोलता है मैं करूंगा, तब यहाँ पे नहीं लेते, ठीक है ना। तो टू रियलाइजेशन एक्सपेंस फिर से बैंक से कर देते हैं, रियलाइजेशन एक्सपेंस आर ई लिख दिया मैंने, कितने का? 10,000। बताइए कोई डाउट यहां तक? यहां तक देखिए पहले, यहां तक कोई डाउट है तो बताइए।
क्लियर यहां तक सबको? अब आ जाते हैं हम किसमें, इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट में। तो सर इक्विटी शेयर में इक्विटी का सारा अकाउंट लेंगे, ठीक है, सारे अकाउंट को पहले फिर बाद में एक ही साथ क्लोज करेंगे। तो इक्विटी शेयर बता देते हैं बाय इक्विटी शेयर कैपिटल, इसको ना इक्विटी शेयर होल्डर कर देते हैं क्योंकि इक्विटी शेयर में इक्विटी शेयर तो रह नहीं सकता, तो इक्विटी शेयर रख देते हैं। और इक्विटी शेयर की बात करें तो देखिए कितने का था, तो आप देखेंगे पंद्रह लाख रुपए का, ठीक है सर। साथ के साथ जितने भी रिजर्व है वो भी इधर आ जाएंगे। तो देखते हैं क्या कोई रिजर्व है, क्या क्या है, लॉस है दो लाख अस्सी हजार। तो जितने भी लॉसेस हैं जो इक्विटी शेयर को कम कर सकता है उसे लिखेंगे। लॉस कितने का, टू पॉइंट एट लाख। और क्या है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस आठ हजार, और डिस्काउंट यानी अंडरराइटर कमीशन कितने का, बारह हजार। और अब इसमें कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो सकता है, सर हमें कैसे पता चले यहाँ पे क्या क्या लिखने। जितने भी फिक्टिशियस एसेट्स हैं वो सारे के सारे यहाँ आएंगे। फिक्टिशियस एसेट्स क्या क्या होता है, लॉस होता है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस होता है, अंडर राइटर कमीशन होता है, प्रमोटर एक्सपेंस होता है, या फिर discount on issue of debenture. ये चार पांच चीजें हैं जो कि होगी, जो कि यहाँ पे आ जाएगा। और तो कुछ है नहीं एसेट्स के में। हमें बुक्स बंद करने, तो बुक्स का मतलब सब कुछ हो जाना चाहिए। देखो इक्विटी हो गया, प्रेफरेंस शेयर भी हमने नहीं लिया तो चलो प्रेफरेंस शेयर भी ले ही लेते हैं। प्रेफरेंस शेयर अकाउंट ये है हमारा, तो बाय साइड में क्या लिख दें, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने का है, पांच लाख का। वो स्टार्टिंग से लेके चलो सारे एंट्री क्लोज होना चाहिए। शेयर हो गया, इक्विटी शेयर हो गया, प्रेफरेंस शेयर हो गया, रिजर्व हो गया, सरप्लस हो गया, लॉन्ग टर्म बोरोइंग हो गया, ट्रेड पेबल हो गया, plant and machinery, goodwill, patent. Patent तो लिया ही नहीं था उसने, तो दैट्स वाई यहाँ पे हम नहीं लिखेंगे। आगे चलते जाएंगे चलते जाएंगे तो और क्या क्या आ रहा है हमारा, बस और तो कुछ है नहीं हमारे पास, सारा कुछ हमने ले लिया ऑलमोस्ट, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन में जो भी यहां से रियलाइजेशन से, जो भी रियलाइजेशन से हमारा प्रॉफिट आएगा तो इधर, लॉस आएगा तो इधर। प्रॉफिट पे किसका राइट होता था पहले, पार्टनर्स कैपिटल का। लॉस पे किसका, किसको दिया जाता था, पार्टनर्स कैपिटल। सेम यहाँ पे हमारा पार्टनर्स कैपिटल तो नहीं है, लेकिन हमारा इक्विटी शेयर होल्डर है तो इसका होगा। सर प्रेफरेंस का नहीं होगा, प्रेफरेंस तो सेकेंडरी होता है, मेन ऑनर कौन माना जाता है हमारा, इक्विटी, तो इक्विटी को देंगे। तो इसका टोटल करिए क्या आता है एक बार, कितने? 20 लाख। किधर का टोटल है ये? हाँ तो अब देखिए माइनस करके किधर आ रहा है, सही से एक बार टोटल करिए, गलत है। हम्म, हम्म, एक चीज, एक चीज मैंने मिस्टेक कर दिया। देखो मैंने थोड़ा सा मैं करेक्ट कर दूं, मैंने कहा था पेटेंट जो है यहाँ पे, मैं एक बार दोबारा मैं रिपीट करता हूँ, यहाँ पे सारे ध्यान से सुनना, सारे के सारे एसेट्स लिखे जाएंगे। मुझे बताना क्या था, जितने एसेट्स है इधर लिखे जाएंगे, इधर उसी एसेट्स को सोल्ड किया जाएगा जो एसेट्स हमारा बायर कंपनी ले करके नहीं गया है, मुझे ये बताना था, ठीक है ना। मैंने बता दिया यहाँ का, थोड़ा सा दूसरा कॉन्सेप्ट आगे रह गया था मेरे दिमाग में। तो सारे देखो सिंपल सी बात है, आप सोचना, मेरे सारे एसेट्स कौन उठा के ले जा रहा है? बायर ले जा रहा है, तो उसके बदले हमें क्या मिल रहा है? पीसी, खत्म। अब बायर बोलता है कि भाई ये एसेट्स नहीं ले जाऊंगा, तो ठीक है भाई तुम नहीं ले जाओगे तो मैं तो बेचूंगा, मैं तो बेचूंगा, तुम नहीं लेके जाओगे, तो बेचने पे किधर आ जाएगा हमारा? बाय साइड में आएगा हमारा। और हम यहाँ पे सारे एसेट्स को रिकॉर्ड करेंगे, वेदर वो लेके गया है चाहे नहीं लेके गया, बस बेचने का टाइम आएगा, ध्यान रखना, जब बेचने का टाइम आएगा तो हम उन्हीं एसेट्स को बेचेंगे जो कि बायर लेके नहीं गया। उसको मैंने करेक्ट कर दिया यहाँ पे। तो यहाँ पे पेटेंट 1.5 लाख भी आएगा, बताइए अब बाईस लाख दस हजार, बाईस पॉइंट वन लाख। इधर बैलेंसिंग फिगर आ रहा है, कितना आ रहा है? लॉस आ गया, तो लॉस किसको चला जाएगा? इक्विटी शेयर होल्डर को। 4 पॉइंट। पहले आप बुक्स ऑफ, आ, सेलर में रियलाइजेशन को देखिए, किसी का कोई डाउट है रियलाइजेशन का? अभी मैंने एक क्वेश्चन, एक, अ, पॉइंट को रिपीट किया है, वो समझ में आया। यहाँ पे कौन से एसेट्स लिखने हैं? सारे लिखने हैं, लेकिन जो एसेट्स को बेचा जाता था नहीं बेचना, किस एसेट्स को बेचना है? जो एसेट्स बायर लेके नहीं गया, छोड़ दिया, उस एसेट्स को उठा के यहाँ पे बेच देंगे, क्योंकि मैं ही बेचूंगा, वो ले ही नहीं जा रहा तो मेरे पास पड़ा हुआ है। और बाकी एसेट्स क्यों नहीं बेच रहे? क्योंकि वो एसेट्स बिकने के बदले, सबके बदले एसेट्स और लाइबिलिटी के बदले नेट में क्या मिल जाता है हमें? पीसी, जो कि मैंने यहाँ पे पीसी रिकॉर्ड कर दिया। अब जैसे ही ये इक्विटी शेयर में हमारा निकला है चार पचास, तो ये हमारा बाय में है तो इक्विटी शेयर कैपिटल में टू में पहुंच जाएगा, किस नाम से? रियलाइजेशन के नाम से। और आगे हमारा टू फिफ्टी, ये कैपिटल अकाउंट ही तो है, फोर फिफ्टी, फोर फाइव। देखिए यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक देखिए, पहले रियलाइजेशन देख लीजिए, जो बच्चे लाइव में हैं उनको दिक्कत है और चाहे आप बैठे हो तो आप समझ लीजिए, एक का समझ में आ जाएगा, फिर धीरे धीरे सारा समझ में आ जाएगा। क्लियर है ये वाला? तो अगेन मैं रिपीट करूं सर, यहां पे कौन से एसेट्स लिखने हैं? सारे। लेकिन एसेट्स को बेचने का टाइम आएगा तो कौन से एसेट्स बेचोगे? जो टेक ओवर करके नहीं गया उसको हम बेच देंगे। जो टेक ओवर करके गया है वो एसेट्स भी बिक चुका है, लेकिन वो कहां पे रिफ्लेक्ट हो रहा है हमारा? पीसी में। सारे एसेट्स बिके हैं तो कहां रिफ्लेक्ट हो रहा है हमारा? पीसी के अंदर। इसके बाद आ जाते हैं हम, अब हमें इक्विटी शेयर होल्डर को हमने क्या दिया था पीसी में? इक्विटी शेयर कैपिटल दिया था, मैंने नहीं दिया था। आप देखोगे तो इक्विटी शेयर कैपिटल दिया था मैंने किसमें? जिस कंपनी ने खरीदा है स्ट्रॉन्ग लिमिटेड में, तो वो इधर आ जाएगा जो इक्विटी शेयर होल्डर को मिला है। एक और पॉइंट समझना, यानी सब कुछ करने के बाद जो इक्विटी शेयर होल्डर को मिला होगा मैं लिख दूंगा equity share capital in Strong, कितने का? सेवन पॉइंट फाइव। और हमेशा ये दोनों साइड इक्वल आ जाएगा, क्योंकि यहां से बैलेंसिंग फिगर डाल के कहां ले जाओगे? ऑल्दो बैंक में जाता था लेकिन यहाँ पे नहीं जाएगा अभी फिलहाल के लिए। मैक्सिमम केस में क्या रहेगा? इक्वल। हाँ, अगर कोई डिफरेंस आता है तो बैंक में ले जाते हैं, जैसे याद होगा पहले कैपिटल में करते थे, ठीक है। अब प्रेफरेंस शेयर को मैंने क्या दिया, यहां पे भी मैंने दिया equity share capital in Strong limited, कितने का दिया सर? पांच। तो ये भी क्या आ गया पांच लाख का बराबर, और ये भी क्या आ गया पांच लाख का बराबर, और इसका टोटल करिए क्या आ गया, ये आ गया हमारा पंद्रह लाख और ये आ गया पंद्रह लाख बराबर। बैंक की बात करते हैं सर, तो बैंक किसका है? सेलर का है। तो एक चीज बेचा है, क्या बेचा है हमने? पेटेंट। तो रियलाइजेशन से आ जाएगा कितने रुपए? दस हजार। एक का पेमेंट किया है बैंक से, तो बाय साइड में क्या आ जाएगा? फिर से रियलाइजेशन से आ जाएगा। ये क्या था हमारा? एक्सपेंस पेमेंट किया था कितने का? दस। तो ये भी दोनों साइड क्या हो गया हमारा? बराबर हो गया।
देखिए, ठीक है ना। अब बात करते हैं सर उन एडजस्टमेंट का क्या, debenture holder receive 30,000 equity share in the new company, creditor take over by the new company, the remaining unused share take up by the director in fully paid up. इन सभी एडजस्टमेंट का तो कुछ किया ही नहीं आपने, ये सभी एडजस्टमेंट बायर लिमिटेड से रिलेटेड है। सेलर तो क्या जानना चाहेगा, सर मेरे एसेट्स कितने का बिके, तुम ले गए या नहीं ले गए, that's it. Equity share holder को क्या मिलेगा, नहीं मिलेगा। अब इक्विटी शेयर जैसे मान लो फ्रेश इशू करेगा, पैसा आएगा, जैसे कि डायरेक्टर को क्या पैसा आएगा, तो पैसा सेलर को थोड़ी मिलेगा, किसको मिलेगा, बायर को मिलेगा ना। तो वो जर्नल एंट्री कहाँ रिफ्लेक्ट होगा हमारा, बायर में। पहले यहाँ तक देखिए, फिर मैं बायर का भी जर्नल एंट्री फटाफट से फटाफट से, वैसे ऑल्दो दे रखा है, आप टैली करना चाहो चाहे यहाँ पे फटाफट आप देख भी सकते हो। मैं बायर का भी मैं बना ही देता हूँ इसमें। बताइए इसमें कोई डाउट नहीं? और भी कुछ एक पॉइंट्स है अभी सेलर में, एक क्लास लेके और लेंगे इसमें। बताइए इसमें कोई डाउट? अगेन फटाफट क्विकली से एक बार देखें सर, जितने भी एसेट्स है सारे इधर लिखेंगे, लाइबिलिटी को हम इधर लिखेंगे। एसेट्स और लाइबिलिटी को बेचना नहीं है, वो कंसीडर हो जाता है पीसी के अंदर। जिस एसेट्स को लेके नहीं जाएगा उसको हम बेच देंगे, और जिस लाइबिलिटी को लेके नहीं जाएगा उसको भी पे कर देंगे, ठीक है। अगर एक्सपेंस बायर जो है वो बोलता है मैं बियर करूँगा, तो वो अपने पास गुडविल के नाम से एंट्री करता है, लेकिन सेलर कुछ भी नहीं करेगा। लेकिन अगर एक्सपेंस सेलर ही पेड करेगा तो उसको बैंक के नाम से एंट्री कर देगा, ठीक है। यहाँ से जो भी डिफरेंस आएगा निकल के किसके पास पहुँच जाएगा, इक्विटी शेयर होल्डर के पास पहुँच जाएगा वो। समझ में आई बात आपको? अब इक्विटी शेयर होल्डर के अंदर क्या होगा, जो इक्विटी शेयर है यहाँ लिखेंगे, सारे के सारे लॉसेस वगैरह डेबिट में आ जाएगा, नहीं है तो नहीं आएगा। और फाइनली जो इसको मिला है किस कंपनी के अंदर, न्यू कंपनी के अंदर इक्विटी शेयर लिखेंगे, ये आ जाएगा। दूसरा प्रेफरेंस शेयर होल्डर का भी अकाउंट बनेगा, बाय साइड में प्रेफरेंस शेयर कैपिटल आ जाएगा, और जो उसको मिला है वो कहाँ जाएगा, टू साइड में। बैंक अकाउंट में सेलर के पास जहाँ जहाँ से पैसे आए हैं बैंक में पहुँच जाएगा, और सेलर के पास से जहाँ जहाँ से पेमेंट गया है यहाँ चला जाएगा। सर बोलोगे सर यहाँ भी तो बैंक था सेलर के पास, तो भाई सेलर के पास यहाँ बैंक जरूर था, लेकिन सेलर का इस पे अधिकार ही नहीं था, क्योंकि ये बैंक अकाउंट किसका है, ये तो सेलर का है। और सेलर अपने बैंक में जब मैं तुम्हें पैसे दे चुका हूँ सारे, अपना पूरा बैंक खाता ही दे चुका हूँ, तो अपने बैंक के अंदर क्या मैं इस पैसे को रिकॉर्ड करूँगा? तो जवाब है नहीं करेंगे, क्योंकि अब तो ये रहा ही नहीं मेरा। हाँ, जो एसेट्स मैंने बेचा था वो पैसा आया, उसे मैंने बैंक में लिखा, और जो खर्चे मैंने पेड किया वो पैसा मैंने बैंक में लिखा। क्लियर है ये? यहां तक क्लियर? चलिए आते हैं बुक्स ऑफ बायर। इसी क्वेश्चन में बोला गया है कि आपको बना के दिखाना है books of buyer. Sir books of buyer में जर्नल एंट्री वही जर्नल एंट्री रहेगा जो आपने पहले से भी देखा हुआ है। नंबर वन बिजनेस परचेज, टू लिक्विडेटर कितने का खरीदा सर? यही था बारह पचास। इसके बाद क्या करेंगे, सारे एसेट्स को लेंगे। उसके एसेट्स में क्या लिया जाएगा? लैंड एंड बिल्डिंग, नहीं लैंड एंड बिल्डिंग था या नहीं था? प्लांट एंड मशीनरी लिया जाएगा, और क्या लिया जाएगा? फर्नीचर लिया जाएगा, और स्टॉक लिया जाएगा, और गुडविल भी लिया जाएगा, और डेटर लिया जाएगा, और बैंक भी लिया जाएगा, और पेटेंट लिया जाएगा क्या? नहीं लिया जाएगा। इसके बाद देखा जाए तो लाइबिलिटी में क्या लेंगे? टेन परसेंट डिबेंचर, और क्या लेंगे? क्रेडिटर, और यहां पे हमने दे दिया पीसी। सर अब जो प्लांट एंड मशीनरी होगा जिस वैल्यू पे वो ले जा रहा है वो वैल्यू लिखा जाएगा। उसने कहा था दो लाख नब्बे हजार घटा के ले जाएंगे, तो यहां पे क्या आएगा हमारा? दस हजार। और फर्नीचर में भी कुछ नहीं बोला था, शायद कुछ भी नहीं बोला, तो पूरे दो लाख का आएगा। सर स्टॉक में कह रहा था घटा के ले जाऊंगा, तो स्टॉक कितने का आएगा? पहले कितने का था चेक करो, चार नब्बे का, उसमें से स्टॉक को कहता है घटा के ले जाएंगे चार तीस। आगे देखते हैं, गुडविल कुछ भी नहीं बोला था इसके बारे में, चार लाख। डेटर के बारे में कुछ नहीं बोला, दो लाख पचपन हजार। बैंक पांच हजार, डिबेंचर तीन लाख, इसके बाद क्रेडिटर दो लाख रुपए, और ये बारह लाख। कहीं ना कहीं डिफरेंस निकलता है तो हमें पता है क्या लिखना है, या तो लिखना है गुडविल, गुडविल तो ऊपर आ रहा है, नीचे आए क्रेडिटर। देखिए डिफरेंस आ भी रहा है या फिर नहीं आ रहा। क्रेडिट आ रहा है कितने का? गुडविल के बारे में कुछ बोला था कहीं, देखो एक बार।
डेबिट में डिफरेंस आना चाहिए, शायद कुछ गलती कर रहे हो, देखो टोटलिंग में डिफरेंस आएगा डेबिट में पचास हजार रुपये, चेक करो दोबारा। क्रेडिटर में बारह पचास है, एक पच्चीस मत लेना, ये बारह पचास दो और तीन सही से टोटल करो, सही है, बारह पचास दो और तीन। हम्म, इसका टोटल बीस लाख आ रहा है इसका, चार चार आठ चार बारह, बीस तो आएगा नहीं, हाँ टोटल बीस नहीं आ रहा होगा, आपने किसी को ज़्यादा, इस पाँच हज़ार को पाँच लाख तो नहीं ले रहे आप, सत्रह लाख इसका टोटल क्या है, और नीचे का टोटल करो बारह और तीन पंद्रह और दो सत्रह लाख पचास हज़ार, तो पचास डिफरेंस ऊपर निकल रहे हैं, ठीक है। तो फिर अगेन गुडविल लिखना है हमें, जो ऊपर डिफरेंस निकलेगा क्या लिखेंगे, गुडविल। क्या हुआ, टोटल सही से करो, बारह सत्रह ही आ रहा है, तो गुडविल लिखेंगे। तो मैं क्या करता हूँ कि गुडविल एक और अलग से लिख देते हैं, बाकी बाद में आप मर्ज कर देना उसको, ठीक है। ये लो मैं यहाँ पे गुडविल लिख देता हूँ, गुडविल कितने का आया यहाँ पे, पचास हजार। सर अगली एंट्री कौन सी करते हैं हम यहाँ पे, अग, अगली एंट्री करते हैं PC discharge liquidator to equity share capital to preference share capital, sir बारह पचास और सेवन फाइव, उसके बाद डिबेंचर को रिप्लेस, डिबेंचर को रिप्लेस कह रखा था क्वेश्चन में कि भाई डिबेंचर हमने क्या करा, कह रहा है debenture holder receive thirty thousand equity share in the new company credit fully. तो भाई डिबेंचर कितने का था, देखो तीन लाख का था, उसको थर्टी थाउजेंड फुल्ली पेड दे दिया, तो हम करेंगे भाई टेन परसेंट डिबेंचर खत्म और टू कर देंगे इक्विटी शेयर कैपिटल, कन्वर्जन हो गया ये तो, तो तीन लाख और तीन लाख, समझे। और कहता है क्रेडिटर को टेकन ओवर न्यू कंपनी, तो क्रेडिटर तो लिया ही है। कहता है बैलेंस जितने भी हमारे पास इक्विटी बचे हैं उन सभी को क्या कर देंगे हम, जितने भी बैलेंस हमारे पास बचे हैं उन सभी को हम सारा शेयर इशू कर देंगे डायरेक्टर को। तो पहले देखिए बैलेंस बचा कितने का, टोटल हमारे पास कितने का था जी, ऑथराइज कैपिटल कितने का था, स्टार्टिंग में बोलता है बत्तीस लाख, तो स्टार्टिंग में बोला था बत्तीस लाख पचास हजार, ध्यान से देखिएगा बत्तीस लाख पचास हजार कितने शेयर किस किस को दे दिए, ठीक है। ये फेस वैल्यू है सर, इसको हमने दिए साढ़े सात लाख, पांच के हिसाब से, तो ये एक तरीके से पंद्रह लाख हो गया, या नंबर से करते हैं, नंबर से ज्यादा समझ में आएगा, नहीं तो ये बोलोगे सर कहाँ से कर दिया आपने। अगर नंबर की हम बात करें तो सर नंबर कितने का था, नंबर कितने का था, बत्तीस लाख पचास हजार यानी तीन लाख, पच्चीस हजार हमारे पास है, इसमें से पहले इक्विटी शेयर होल्डर कैपिटल को दिए, कितने दिए थे यहाँ पे? साढ़े सात लाख दिए थे ना, तो साढ़े सात लाख किसके हिसाब से आया था? देखो पीछे करा था हमने, साढ़े सात लाख आया था हमारा किसके हिसाब से? डेढ़ लाख के हिसाब से। इसको कितने शेयर दे चुके हैं हम इसमें से? डेढ़ लाख, तो डेढ़ लाख तो निकल गए भाई। और उसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर को भी मैंने क्या दिया था? इक्विटी ही दिया प्रेफरेंस शेयर होल्डर को भी, है ना। कितने का दिया था? एक लाख का, ढाई लाख निकल गए। अब कितने बचे? अब मैंने क्या करा, डिबेंचर को भी दे दिया मैंने, कितने का? तीस हजार का डिबेंचर को दे दिया, यही ना। इतने इक्विटी शेयर तो बांट चुके हैं हम तीन पच्चीस में से, तो बचे कितने इक्विटी शेयर? कितने? पैंतालीस हजार बस। तो ये पैंतालीस हजार उठा के किसको दे देंगे? क्वेश्चन में कहता है, अब लाइन पढ़िए, क्वेश्चन में क्या कहता है कि the remaining unissued share to be taken by and paid up in fully by the director. Director को दे दिए जाएँगे और डायरेक्टर ने पूरे पैसे दिए हैं, तो एंट्री कर देंगे हम क्या, bank, bank to share application. Sir bank to share application कितने का? पैंतालीस हजार का, मतलब चार पचास, दस रुपए का एक है ना। और फिर share application to equity share capital कितने का? चार लाख पचास हजार। ये हो गया हमारा बुक्स ऑफ। अब अगर बैलेंस शीट बोलेगा तो फिर बैलेंस शीट हम सारी क्या करेंगे, एसेट्स लेंगे। अब किसी एसेट्स में जोड़ना ही नहीं क्योंकि पुरानी हमारे पास बैलेंस शीट है ही नहीं, स्ट्रांग कंपनी की बैलेंस शीट नहीं है, नहीं बनी है, तो सारे बैलेंस शीट में जितने भी होगा यही गुडविल आ जाएगा, यही प्लांट एंड मशीनरी, यही सारी चीजें आ जाएगा। और उसको जब ऐड करेंगे तो हमारा एसेट्स और लाइबिलिटी क्या होगा, मैच हो जाएगा। तो हालाँकि बोला नहीं है, लेकिन आप इसका बैलेंस शीट प्रिपेयर करिएगा, बहुत सिंपल बैलेंस शीट बनेगा। बताइए किसी को डाउट? डेबिट में डिफरेंस आ रहा है, ठीक है, पचास का मैंने लिख दिया है। AMALGAMTION का क्वेश्चन पीडीएफ मैं अभी पीडीएफ अपलोड कर देता हूँ, वैसे चैट में डाला था, ऊपर ढूंढोगे तो मिल जाएगा, मैं अभी अपलोड करता हूँ उसमें। बताइए किसी का डाउट?
लास्ट वाली एंट्री ये देखो हमारे पास टोटल शेयर कितने का था। अगर मैं लास्ट एंट्री की बात करूं, मुझे लग ही रहा था कुछ बच्चों को हो सकती है दिक्कत, तो अगर मैं लास्ट एंट्री की बात करूं तो हमारे पास टोटल शेयर जो थे वो थे 3,25,000, है ना। 3.25 में से मैंने इक्विटी शेयर इशू कर दिए डेढ़ के, एक का प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दे दिया और 30 का पता है किसको दे दिया, ये दे दिया डिबेंचर वालों को। क्लियर है सर? जब आपने ये सारे इशू कर दिए तो आप कैसे कैलकुलेशन करोगे सर? 3,25,000 में से माइनस कर दोगे आप क्या, माइनस डेढ़ लाख, माइनस पचास हजार और माइनस तीस हजार। तो जब ये माइनस करोगे तो रिजल्ट क्या आएगा आपका, पैंतालीस हजार। माइनस करके देख लो। अब ये पैंतालीस हजार रुपए किसको इशू करेंगे, डायरेक्टर को नगद में ही। एक लाख होगा, सॉरी ये पचास नहीं होगा, ये वाला गलत लिख दिया, ये होगा एक लाख, ठीक है ना। जब ये कर दिया तो ये सारा का सारा इशू करेंगे डायरेक्टर को, और पैंतालीस हजार शेयर है, दस रुपए के हिसाब से डायरेक्टर कर लेंगे तो कितने रुपए आएंगे, साढ़े चार लाख। तो बैंक में पैसा आ गया, टू शेयर एप्लीकेशन डायरेक्टर ने दिए कितने का, साढ़े चार लाख, और डायरेक्टर को मैंने शेयर इशू कर दिया। यस, डायरेक्टर ने दिए हैं पैसे। देखिए कोई डाउट? अभी पांच मिनट। नहीं, चलिए एंड करते हैं क्लास को। कल सेम टाइम पे क्लास रखेंगे, कल एक और क्वेश्चन करेंगे सेलर का, उसके बाद इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन होमवर्क में दे दिए जाएंगे। मैं पीडीएफ अभी भेज दूंगा। और वैसे इस चैप्टर में है कितने क्वेश्चन?